हेलो दोस्तों, MOHIT TOUR AND TASTE channel में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों। प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन को जरूर दबाएं दोस्तों, लाइक कमेंट शेयर जरूर करें, वीडियो अच्छी लगती है दोस्तों। दोस्तों आज आप सभी को तो पता है छोटी दिवाली आ रही है, एक छोटी सी रेसिपी लेके आया हूँ गुलाब जामुन की। और आइए हम बनाते हैं, कैसे बनाना है तरीका देखते हैं, क्या क्या यूज़ होगा वो सारी चीज़ें मैं बताऊँगा। और हालांकि मैं रसगुल्ले कभी नहीं बनाया, मैं सच बोलूं तो मैं फर्स्ट टाइम बना रहा हूं। मैंने ये रेसिपी अपनी फैमिली से पूछा है और दोस्तों की फैमिलियों से पूछा है, तो सभी ने मुझे जैसा बताया उसके अनुसार मैं बना रहा हूँ। जो मुझे सबसे शॉर्टकट लगा, मतलब ये बहुत आसान है, तो वो चीज़ मैं बताऊंगा। कठिन वाला मैं आगे बनाऊंगा, लेकिन अभी मैं एकदम शॉर्टकट बना रहा हूँ क्योंकि कल छोटी दिवाली है। तो दोस्तों आइए हम बनाते हैं, क्या क्या यूज़ होगा वो सारी चीज़ें बताता हूँ। तो ये देखिए, ये इतनी सारी चीज़ें यूज़ होंगी। कम से ये वरदान का गुलाब जामुन का आटा है, मिक्स आटा है, सारी चीज़ें मिक्स हैं पहले से। और ये देखिए इस तरह वाइट कलर का रहेगा, इसमें पीछे सारी चीज़ें लिखी हुई हैं, कैसे यूज़ करना है, चाशनी कैसे बनानी है, रसगुल्ले में क्या क्या यूज़ करना है, कैसा कैसा डालना है, कितने टाइम कैसे यूज़ करना है, वो सारी चीज़ें दी हुई है। गिफ्ट का भी एक आटा आता है, डो आता है, तो उसको भी आप देख सकते हैं। मतलब हर जगह अलग-अलग कंपनी के मिल जाएंगे। और ये इलायची, शक्कर डेढ़ कटोरी, पानी एक गिलास मिल्क और आधी कटोरी घी हमने लिया है देसी। और चलिए अब हम डो पहले तैयार करेंगे, फिर चाशनी। तो ये देखिए, चलिए अब हम दूध मिलाएंगे। दूध कुनकुना रहेगा दोस्तों, और चाहे तो आप पानी मिला रहे हैं तो पानी भी हल्का बॉयल रहेगा। और इसी तरह हमको चम्मच की मदद से डो तैयार करना है अच्छे से। चलिए अब हम घी डाल देते हैं एक चम्मच, और अब हम दूध फिर से मिक्स करेंगे। और ये बस ज़रा सा दूध लगेगा, ज़रा सा घी, और इसी तरह हल्का सा हम मिक्स कर देते हैं। उसके बाद हम रख देंगे। और रोटी के तरह आटा को गूंथना नहीं है, रोटी का जैसा आटा हम गूंथते हैं वैसा गूंथना नहीं है हमको, ऐसे ही चम्मच के थ्रू हमको मिक्स करके रख देना है, अपने आप डो तैयार हो जाएगा। तो चलिए अब 10 से 15 मिनट के लिए हम डो को साइड में रख देते हैं। और आइए चाशनी हम बनाते हैं अब।
तो ये देखिए चाशनी के लिए हमको एक लोटा पानी एक कढ़ाई में और दो कटोरी शक्कर हम मिक्स करेंगे, डेढ़ कटोरी इलायची डाल देते हैं, इलायची पाउडर। आपके पास केसर हो तो डालिए, नहीं है तो कोई ज़रूरी नहीं है। मेरे पास है केसर तो इसलिए मैं केसर मिक्स कर रहा हूँ। चलिए अब हम केसर डाल देते हैं। और ये केसर से ये रहता है अच्छा कलर आ जाता है चाशनी में, पीले कलर का। और चाशनी रसगुल्ले में भी टेस्ट आ जाता है केसर का और इलायची का। इसलिए चाशनी में आप अगर हो आपके पास तो मिक्स करिए, वरना कोई ज़रूरी नहीं है। और इस चाशनी हमको तैयार करनी है इतनी कि चिपचिपी हो चाशनी, ज़रूरी नहीं एक तार दो तार चाशनी बनाना, चिपचिपी हो उतना भी चल जाएगा रसगुल्ले में। और अच्छे से हमको पकाना है जब तक चाशनी चप चपके ना, ए, एक तार दो तार नहीं करना है हमको। और ये देखिए अच्छे से बॉयल होना शुरू हो रही है चाशनी हमारी। और आप चाहे तो इसको ज़रा सा ढक के भी जल्दी बॉयल हो जाएगी, ढक देंगे। और ये देखिए चाशनी हमारी एकदम खौलने लगी है। और एक चीज़ विशेष ध्यान रखिएगा दोस्तों, जब इसमें चाशनी में रसगुल्ले डालिएगा तो तब चाशनी हल्की कुनकुनी हो, ज़्यादा खौलती चाशनी में आप मत डालिएगा रसगुल्ले, वरना फट जाएंगे। रसगुल्ले को फिर पीना पड़ेगा, खाना नहीं पड़ेगा, पीना पड़ेगा। इसलिए चाशनी हल्की कुनकुनी होनी चाहिए, उतना मतलब गर्म होनी चाहिए जब रसगुल्ले हम डालें। और ये देखिए चाशनी हमारी रेडी हो गई है। ज़रा सा चेक कर लेता हूँ, ठीक है, चिपचिपी हो रही हो गई है। आ, हम बंद कर देते हैं अब चाशनी को। आइए हम रसगुल्ले के शेप दे देते हैं। तो ये देखिए डो हमारा रेडी है। अब हम गोल गोल छोटे छोटे रसगुल्ले बनाएंगे। तो चलिए अब हम रसगुल्ले को शेप दे देते हैं। ज़रा सा हाथों में घी लगा लीजिए, चाहे तो ऑयल लगा लीजिए ज़रा सा, जिससे डो तई चपके ना आपके हाथ में। और ये देखिए एकदम गोल हम बना रहे हैं छोटे छोटे।
ज़्यादा बड़े साइज़ ना बनाएँगे, क्योंकि ज़्यादा बड़े बनाएँगे तो फिर चाशनी में जब डुबाएँगे तो और बड़े हो जाएँगे। तो वो अच्छा लगेगा भी नहीं, देखने में भी अच्छे नहीं लगेंगे और खाने में भी अच्छे नहीं लगेंगे, इसलिए छोटे छोटे बनाइए, क्योंकि वो एक साइज़ जब ले, लेगा तो काफ़ी सुंदर लगेगा। और ये देखिए, कुछ छोटे मैंने बनाए हैं, कुछ बड़े बनाए हैं, लेकिन ज़्यादा बड़े नहीं बनाए हैं, एक मीडियम साइज़ बनाया है। और ये ऑयल, जब हम ऑयल में डालें तो पहले तेज़ ऑयल करना है। हल्का जैसे ऑयल गर्म होता है तो रसगुल्ले धीमी आँच करके डालना है हमको, और उसके बाद चम्मच से इस तरह हिलाते रहना ऑयल को, जिससे रसगुल्ले चपके ना और अच्छे से चारों तरफ़ से पकें। और देखिए, कोशिश करिए दोस्तों, अगर रसगुल्ले फटते हैं आपके तो फिर डो में ज़रा सा और आटा मिक्स करके डो को तैयार करिए। नहीं फटते तो आप के रसगुल्ले परफेक्ट, मतलब डो तैयार था आपका। और हालाँकि लोई बनाते ही समय दरार पता चल जाएगा, अगर फटेंगे तो पता चल जाएगा। और ये देखिए मेरे मतलब मैंने जो डो तैयार किया था उसमें रसगुल्ले लोइयाँ तैयार की जो मैंने, तो वो एक भी नहीं फटी। रसगुल्ले देखिए कैसे एकदम पक रहे हैं, एक भी नहीं फटे हैं। और ये देखिए दिखाता हूँ मैं, ये देखिए रसगुल्ला एक भी नहीं फटा है। तो मतलब ये है कि परफेक्ट डो मैंने तैयार किया था और परफेक्ट मेरे रसगुल्ले बने भी हैं। तो आइए अब हम चाशनी में इन्हें डुबोएँगे, ज़रा सा ब्राउन और हो जाए। इसी तरह सारे रसगुल्लों को हम फ्राई करके चाशनी में डुबोएँगे। और ये देखिए इतने छोटे छोटे से मैंने रसगुल्ले बनाए थे, इतने बड़े साइज़ के हो गए हैं। और आप बड़े बड़े अगर बनाएँगे तो और बड़े साइज़ दिखेंगे और वो बहुत ही हैवी लगेगा खाने में, देखने में भी हैवी लगेगा। छोटे छोटे बनाइए, अच्छे बनेंगे, सुंदर भी लगेगा। और ये देखिए एकदम परफेक्ट मतलब मैंने बनाया है। फर्स्ट टाइम मैंने बनाया रसगुल्ले, लेकिन एकदम परफेक्ट बनाया है, मीठे में भी ठीक है। और जिन्होंने मुझे बताया था ये रेसिपी फैमिली में और दोस्तों के यहाँ से, तो उन्होंने ये बताया था कि चाशनी में डालने के बाद फट, फटेंगे, अगर करछुली से चलाएँगे आप और फट जाते हैं रसगुल्ले, तो मतलब आपके रसगुल्ले सही नहीं बने। तो देखिए मैंने करछुली चला के दिखाया आपको, फटे नहीं और एकदम नॉर्मल तरीके से मैं निकाल रहा हूँ, टूट नहीं रहे, तो मतलब रसगुल्ले अच्छे बने हैं। और खाने के बाद पता चलेगा मीठा कैसा है, परफेक्ट है या नहीं। और ये देखिए सारे रसगुल्ले हम निकाल लेते हैं पहले और उसके बाद हम चाशनी इसमें डालेंगे। और एक दो रसगुल्ले तो सभी से ख़राब होते हैं दोस्तों, ऐसा नहीं है हर व्यक्ति परफेक्ट बना सकता है। तो कभी कभार एक दो रसगुल्ले बेकार हो सकते हैं, तो ज़रूरी नहीं है परफेक्ट ही सब बनाएँ। चलिए हम चाशनी डाल देते हैं। आपके पास पिस्ता बादाम कुछ भी है तो ऊपर से आप स्लाइस कटिंग करके डाल सकते हैं सजाने के लिए। और ये देखिए कितना सुंदर लग रहा है। चलिए अब हम इसे कटिंग करके खा के चेक करेंगे कैसा बना है। और आप लोग इस रेसिपी को देखिए, कमेंट करके बताइए मैंने फर्स्ट टाइम कैसे रसगुल्ले बनाए हैं, आपको कैसा लगा। छोटी दिवाली की सभी को हार्दिक शुभकामनाएँ। और आइए अब हम कटिंग करते हैं रसगुल्लों की। और ये देखिए एकदम परफेक्ट पका है और एकदम अच्छा बना है। तो आ, हम नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। जल्द ही मैं नेक्स्ट वीडियो लेके आऊँगा। Thank you.